नमस्कार दोस्तों, Bijali ki Dukan YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं halonix कंपनी के 9 वाट के एलईडी बल्ब के बारे में और philips कंपनी के 9 वाट के एलईडी बल्ब के बारे में। दोस्तों इनके अंदर क्या डिफरेंस है, यानी कि प्राइस में क्या डिफरेंस है, रोशनी में क्या डिफरेंस है, इनके ल्यूमेंस में क्या डिफरेंस है, इस तरह की जो कंप्लीट जानकारी है इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। और दोस्तों आप इन्हें आपके लोकल मार्केट से कहीं से भी परचेज कर सकते हैं। आपके नज़दीक जो भी मार्केट होती है, bijali ki Dukan होती है, वहाँ से आपको आसानी से एलईडी बल्ब मिल जाएंगे। तो चलो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। halonix कंपनी का जो एलईडी बल्ब है उसके ऊपर लिखा हुआ है एस्ट्रॉन प्लस 9 वाट है और philips वाले पे है आई प्रो के नाम से। तो दोस्तों ये हमारे पास दो एलईडी बल्ब है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इन बॉक्स के अंदर एलईडी बल्ब है, बॉक्स से बाहर एलईडी बल्ब को निकाल लेते हैं। ये दोनों एलईडी बल्ब हमने निकाल लिया है। अब आप साइज चेक कर सकते हैं इनका एलईडी बल्ब का नज़दीक से भी। दोस्तों साइज़ के हिसाब से हम बात करते हैं तो halonix कंपनी वाला जो एलईडी बल्ब है उसका साइज़ आपको बड़ा दिखाई देगा, देख सकते हैं आप। इसे अगला पॉइंट है जहाँ से रोशनी बाहर निकलती है वह वाले हिस्से के बारे में बात करते हैं। philips वाले का छोटा सा हिस्सा दिया हुआ देख सकते हैं आप, परंतु halonix कंपनी वाला जो बल्ब है इसके अंदर जो हिस्सा जहाँ से रोशनी बाहर निकलेगी वह ज़्यादा है, देख सकते हैं नीचे तक गया हुआ है। इस हिसाब से हम लगाते हैं तो halonix वाले में से रोशनी ज़्यादा निकलनी चाहिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इनके स्टार्स वगैरह के बारे में। तो जो philips कंपनी वाला जो एलईडी बल्ब है वह देख लेते हैं, बॉक्स के ऊपर स्पेशल लिखा हुआ है, यह 3 स्टार के अंदर देख सकते हैं सामने आप स्पेशल लिखा हुआ है। और दूसरे के ऊपर हम देखते हैं halonix वाले, यह भी 3 स्टार के अंदर, यानी स्टार की बात करें तो दोनों का सेम है। अब हम देखते हैं philips कंपनी वाले एलईडी बल्ब के ऊपर क्या लिखा हुआ है। कंपनी का नाम लिखा हुआ है, साथ में लिखे इसके 825 ल्यूम्स, यानी कि 9 वाट का एलईडी बल्ब है, इसके अंदर 825 ल्यूम्स आपको मिलेंगे। अब halonix वाले के ऊपर देखेंगे, halonix कंपनी का नाम लिखा हुआ है और इसके जो ल्यूम्स दिए हुए हैं 900 ल्यूम्स दिए हुए, यानी कि 9 वाट का एलईडी बल्ब है और 900 इसके ल्यूम्स है। परंतु मैं आगे इस वीडियो में इनकी रोशनी भी आपको चेक कराने वाला हूं कि एक्चुअल कौन से की ज़्यादा है। अब हम बात कर लेते हैं इनके प्राइस के बारे में। दोस्तों वैसे तो एमआरपी इनका देखेंगे आप तो एमआरपी वगैरह हम छोड़ देते हैं, हम बात करते हैं इसके जो मार्केट में प्राइस है उसके बारे में। दोस्तों philips कंपनी वाला जो एलईडी बल्ब आपको मार्केट के अंदर 95 यानी कि पचानवे रुपये के आसपास मिलेगा, परंतु halonix कंपनी वाला जो एलईडी बल्ब आपको मार्केट के अंदर 70 रुपये या फिर 75 रुपये में आसानी से मिल जाएगा। इनके अंदर जो रेट में डिफरेंस है लगभग 20 से 25 रुपये का रहता है। इस हिसाब से halonix वाला आपको सस्ता रहेगा। अब हम इनको टेस्टिंग करके इसकी रोशनी आपको चेक करा देते हैं। अब हम अंधेरे के अंदर हैं और सबसे पहले हम philips कंपनी वाला जो एलईडी बल्ब है उसको ऑन करते हैं। अब आप इसकी रोशनी चेक कर सकते हैं। अब हम इसे ऑफ करते हैं और जो halonix वाला है उसको ऑन करते हैं। अभी halonix वाला हमने ऑन कर दिया है। अब आप इसकी रोशनी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं दोनों को ही ऑन कर देता हूँ। अब हमने दोनों को ही ऑन कर दिया है। तो दोस्तों अब आप खुद चेक कर सकते हैं कि जो रोशनी है आपको कौन से की ज़्यादा लग रही है।
लगभग आपको वैसे नहीं पता चलेगा, लगभग आपको रोशनी वैसे सेम ही दिखाई देगी। परंतु हम बात करते हैं कि एरिया के हिसाब से, तो दोस्तों Halonix वाला है वह ज़्यादा एरिया के अंदर आपको रोशनी देगा, क्योंकि जहाँ से रोशनी बाहर निकलती है उसका जो एरिया है वह ज़्यादा बड़ा है। और लूमेंस की बात करते हैं तो लूमेंस भी इसके ज़्यादा है। गारंटी की बात करते हैं, philips कंपनी वाले की भी एक साल है और Halonix वाले की भी एक साल है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से तो Halonix वाला कम रेट का भी है और इसकी रोशनी भी बेस्ट है, तो Halonix वाला आपको एलईडी बल्ब परचेज करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब।